Hello friends, welcome to BPS studies. Friends, आज के वीडियो में हम result ka pratishat nikalna सीखेंगे। हमने यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रखा है। जैसे मान लिया हमारे किसी टेस्ट में या किसी पेपर में 350 नंबर आए हैं, यानी ये हमारा प्राप्तांक है 350 नंबर, और पूर्णांक है यानी टोटल मार्क्स ये हमारे 500 नंबर। तो हमें ये पता करना है कि हमारा कितना प्रतिशत बना है रिजल्ट का। तो सिंपली इसका फॉर्मूला होता है हमारा प्रतिशत निकालने का। अगर हमें अपने रिजल्ट या किसी टेस्ट का प्रतिशत निकालना है तो फॉर्मूला होता है हमारा प्रतिशत बराबर होता है जितने हमारे नंबर आए हैं यानी प्राप्तांक, ऑब्टेन मार्क यानी तो प्राप्तांक, और अपॉन में लिखना है हमें पूर्णांक, जितना हमारा पूर्णांक है यानी जितने में से हमें नंबर मिले हैं तो उसे हम नीचे लिखेंगे, और मल्टीप्लाई में 100 और परसेंट का चिन्ह। तो ये फॉर्मूला हम इसमें अप्लाई करेंगे। तो सिंपली हम अब प्रतिशत निकालने जा रहे हैं। तो प्रतिशत निकालेंगे, तो ये हम प्रतिशत निकालेंगे तो हमारे प्राप्तांक, प्राप्तांक यानी जो नंबर हमें प्राप्त हुए हैं पेपर में या रिजल्ट में, तो हमें नंबर प्राप्त हुए हैं 350, तो 350 को हम ऊपर लिख देंगे। अब ये नंबर हमें कितने नंबर में से मिले हैं, तो ये मिले हैं 500 में से, तो सिंपली 500 को इसके नीचे लिख देंगे। अब फॉर्मूले में लग रहा है गुणा 100 और प्रतिशत का चिन्ह, तो इसे ऐसे लगा देंगे। अब सिंपली अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो 100 से हमारा ये 500 हमारा सीधा सीधा 5 बार कट जाएगा, क्योंकि 100 पंजे 500 होता है। अब 5 से हम 350 को काटेंगे तो ये कटेगा 70 बार, तो यानी हमारा जो प्रतिशत निकल के आएगा रिजल्ट का, जो रिजल्ट का प्रतिशत निकल के आएगा ये आएगा हमारा 70%। ये रिजल्ट आ गया हमारा 70% निकल के, यानी हमारे इस पेपर में या रिजल्ट में हमारे 70% बनी है। इस तरह से हम किसी भी पेपर का या टेस्ट का आसानी से प्रतिशत निकाल सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।